Hello friends, welcome to GK study. तो बहुत सारे कैंडिडेट जो है वो ये पूछ रहे थे कि भाई जो आने वाले वैकेंसीज हैं उनके बारे में एक बार जो है वो हमें बता दिया जाए। फॉर एग्जांपल Patwari की वैकेंसीज को लेकर बहुत ज्यादा कैंडिडेट को जो है वो डाउट बने हुए हैं, ठीक है। कोई कह रहा है कि आने वाली है, कोई कह रहा है कि नहीं आने वाली है। उससे रिलेटेड भी इस वीडियो में आपके सारे डाउट क्लियर होंगे। साथ साथ Allied से रिलेटेड और जितनी भी वैकेंसीज आपकी आने वाली है वो सारी मैं इसमें बताऊंगा, ताकि आप एक आइडिया लगा ले कि हाँ भाई इतनी वैकेंसीज आने वाली है, उसके अकॉर्डिंग जो है वो अपनी तैयारी कर सके। वैसे तो सभी में आपको पता ही होगा कि Himachal GK, Indian GK, current affair ये तो कॉमन टॉपिक्स हैं जो कि पूछे ही जाते हैं, तो आपको तैयारी में ये सारे तो टॉपिक करने ही पड़ेंगे, बट फिर भी एक आइडिया आपको लग जाएगा तो उसके अकॉर्डिंग आप जो है वो तैयारी कर सकते हो। Current अफेयर सभी में पूछे जाते हैं, तो डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक दिया है, उसको जाकर जो है वो जरूर चेकआउट कीजिएगा। करंट अफेयर आपके अच्छे से प्रिपेयर होंगे, अच्छे से जो है वो आपको रिवीजन होगा 60 सेकंड में, उसको जो है वो आप जा, जाकर जरूर देखिएगा। देखिए सबसे पहले बात करते हैं, आपको दो चीजें तो पता ही होगी कि एचपी पुलिस सब इंस्पेक्टर की वैकेंसीज जो है वो 30 पोस्टें आने वाली है, ठीक है जी। और इसके लिए जो है वो कैबिनेट ने अप्रूवल दे दिया है और बहुत जल्दी जो है विद इन वन और टू मंथ आपको जो है वो नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा। अब ये भी आपको चीज पता होगी कि जो आपका सब इंस्पेक्टर की पोस्टें निकाली जाती है एसआई की, वो HPSSC के द्वारा निकाली जाती है। अब ऐसा तो है नहीं कि HPSSC आपने कभी देखा नहीं होगा कि एक जो है वो डिपार्टमेंट के लिए नोटिफिकेशन को जो है वो जारी करेगा। जब भी HPSSC कोई नोटिफिकेशन निकालता है तो उसमें बहुत सारे जो है वो पोस्ट कोड होते हैं। तो इसके साथ साथ आपको जो है वो जेओए की वैकेंसीज भी देखने को मिल सकती है, क्योंकि मैंने आपको पहले भी बताया था 2000 पोस्टें जो है वो जेओए की खाली हैं, ठीक है। उसमें से एचआरटीसी डिपार्टमेंट में भी जो है वो 500 पोस्टें खाली है और भी बहुत सारे डिपार्टमेंट में हैं जिनमें से 198 के करीब पोस्टें जो है वो अभी निकली हैं, जिसका Exam जो है वो आने वाले समय में होने वाला है। उसके साथ साथ बहुत सारी ऐसी वैकेंसीज है जो कि आपको आगे देखने को मिलेगी जब आपका एसआई का नोटिफिकेशन आएगा, तो उसमें आपको जेओए की वैकेंसीज देखने को मिल सकती है, क्लर्क की वैकेंसीज देखने को मिल सकती है और और भी बहुत सारी वैकेंसीज देखने को मिलेंगी, ठीक है। तो याद रखिएगा कि सब इंस्पेक्टर की पोस्ट के लिए अगर आप तैयारी कर रहे हो तो आपको अभी से तैयारी करनी है, अभी से फोकस रखना है। आप अभी से तैयारी करोगे तो जो स्टूडेंट जब नोटिफिकेशन आता है उस समय तैयारी करते हैं तो उनसे आप दो चार स्टेप तो हमेशा आगे ही रहोगे, ठीक है। ये तो हर Exam में होता है। अब जब आपको पता ही है कि एनटी के Exam की डेट भी आ चुकी है, एचएस की भी आ चुकी है, तो एनटी के लिए भरपूर टाइम आपको मिल चुका है। बट जो कैंडिडेट अभी तैयारी करना शुरू करेंगे वो कहीं ना कहीं पीछे रहेंगे उनसे जो पहले से तैयारी कर रहे हैं। ये चीज तो आपको समझनी पड़ेगी। तो अगर आप सब इंस्पेक्टर को जो है वो टारगेट कर रहे हो कि सब इंस्पेक्टर के लिए मुझे प्रिपेयर करना है, तो अभी से ही जो है वो Himachal GK, science, Indian GK, current affair पढ़ना जो है वो रेगुलरली शुरू कर दीजिए, तभी जाकर आपको जो है वो बेनिफिट मिलने वाला है, ठीक है जी। बात करते हैं HP Allied सर्विसेज के बारे में, तो Allied सर्विसेज की बहुत टाइम से जो है वो वेट हो रहा है, ठीक है। और इसके पूरे पूरे चांसेस है कि दिसंबर मंथ में जो है वो आपकी नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगी। हाल ही में ही जो है वो आरटीआई लगाई गई थी जुलाई के स्टार्टिंग में किसी पर्सन के द्वारा इससे रिलेटेड Allied सर्विसेज से रिलेटेड कि भाई जो इससे रिलेटेड जो पोस्टें हैं वो आएंगी कि नहीं आएंगी, ये जानने के लिए, ठीक है जी। तो इसमें जो जवाब में इनका जो आपका आया था, यहाँ पे मैं ऐड करना भूल गया, मतलब कि स्क्रीनशॉट, तो उन्होंने बोला था कि हमारे पास जो है डिपार्टमेंट के द्वारा कि हमारे पास जो है वो डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट्स में H P S H P P S C ने कहा कि हमारे पास जो है वो डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट से जो है वो फिलअप करने के लिए जो है वो रिक्वेस्ट आई है, ठीक है। तो उसको जो है वो हम प्रोसेस कर रहे हैं, वो मतलब कि पूरा जो आपका काम है एडवर्टाइजमेंट का वो अभी अंडर प्रोसेस है, ठीक है जी। तो बहुत जल्दी जो है वो आपको Allied की वैकेंसीज भी जो है वो देखने को मिलेगी। ये तो नहीं बताया गया है कि कितने वैकेंसीज देखने को मिलेगी, और आपको पता ही है कि Allied में वैकेंसीज इतनी तो होती नहीं है कि हंड्रेड प्लस वैकेंसीज आपकी हो, जितनी भी आएंगी आपको पता ही है कि आपको उसके लिए तैयारी करनी है। तो दिसंबर तक आपको जो है वो ये भी आपको देखने को मिल जाएगी। हर साल क्या होता था कि पहले जो था वो दिसंबर में आपकी Allied की वैकेंसीज आ जाती थी और जनवरी फरवरी में आपका जो है वो एचएस का जाता था, बट फिर आपका कोविड आया और इसने सब कुछ जो है वो पलट कर रख दिया। तो फिर भी आपको मैंने ये बता दिया कि सब इंस्पेक्टर और Allied की जो तैयारी कर रहे हैं वो अभी से करनी शुरू कर दीजिए, आपको जो है वो बहुत ज्यादा बेनिफिट उसमें मिलने वाला है, ठीक है। वैसे तो जो है वो आपको पता ही है इलेक्शन भी है, ठीक है, आचार संहिता भी लगने वाली है, बट फिर भी हो सकता है कि Exam के नोटिफिकेशन आपके आउट हो जाएं और उसके बाद जो है वो आप उसकी तैयारी आराम से कर पाए, ठीक है जी। तो ये दो चीजें आपको समझ आ गई होगी। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि एचपी क्लर्क सेक्रेटरीट का Exam जो है वो आपका नजदीक आ चुका है, ठीक है जी, और वन मंथ के करीब आपके पास जो है वो टाइम बचा है। तो उसके लिए अपनी जो भी आपने प्रिपरेशन की है उसको बूस्टअप करने के लिए आप हमारा कोर्स ज्वाइन कर सकते हो। कंटेंट आपको सामने दिख रहा है। फॉर एग्जांपल Indian Polity आपने पढ़ी होगी आपने सेक्रेटरीट कोर्स के लिए, तो यहां पर आप रिवीजन कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल हमने ये जो आपका पीडीएफ डाली है राज्यसभा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, तो राज्यसभा से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं हिंदी में इंग्लिश में, उसको आप यहां पर डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड नहीं करना चाहते हो तो प्रीव्यू कर सकते हो, यहीं पर ऐप में आप पढ़ सकते हो, ठीक है जी। तो जितने भी राज्यसभा से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं सारे आप रिवाइज कर पाओगे। इसी तरीके से लोकसभा का हो गया, इससे भी रिलेटेड जितने भी पॉइंट्स हैं, आर्टिकल्स हैं, वो आप पढ़ पाओगे, ठीक है। गवर्नर जनरल कौन कौन थे ब्रिटिश इंडिया के, वो सारे चीजें आप पढ़ पाओगे, ठीक है जी। और Indian Polity के सब कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एमसीक्यू फॉर्मेट में, वो भी आप यहां पर रीड कर पाओगे। ये सिर्फ छोटा सा स्क्रीनशॉट है, कंटेंट बहुत ज्यादा है, ठीक है, और भी आप पढ़ोगे। इंडियन जीके की बात करें, यहां पर आप देख सकते हो इंपॉर्टेंट हिस्ट्री के क्वेश्चन, कांग्रेस के सेशन, ईयर, प्रेसिडेंट उसके कौन थे और क्या क्या काम हुए थे, एक हजार प्लस मिक्सचर क्वेश्चन, ठीक है जी, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मुगल एम्पायर से रिलेटेड, ठीक है जी, हिंदी और इंग्लिश में, ज्योग्राफी के क्वेश्चन, तो ये सारे कुछ मिक्स क्वेश्चन आपके रिवीजन के लिए दिए गए हैं। स्पेशली बात करें करंट अफेयर की, तो अक्टूबर के करंट अफेयर हिंदी में, इंग्लिश में, नवंबर के करंट अफेयर इंग्लिश में, हिंदी में, ठीक है, दो हज़ार इक्कीस के स्पेशली एक साल को हम टारगेट कर रहे हैं, और सीएम की लिस्ट दो हज़ार बाईस की कंप्लीटली, ठीक है, दिसंबर के करंट अफेयर, इंपॉर्टेंट अवार्ड्स जो मिले हैं दो हज़ार बाईस में, उनको हम टॉपिक वाइज यहां पर कवर कर रहे हैं, तो बहुत ज्यादा बेनिफिट आपको मिलेगा।
उसके साथ साथ आपका साइंस, रीजनिंग और कंप्यूटर का जो सेक्शन देखिए, एमएस वर्ड की शॉर्टकट कीज हमने डाली है डिटेल में, एमएस एक्सेल की डाली है, टॉप थर्टी जो है वो साइंस के क्वेश्चन डाले हैं, बायोलॉजी, फिजिक्स और केमिस्ट्री के, फिर बायोलॉजी के क्वेश्चन, क्लर्क के प्रीवियस ईयर पेपर हमने यहाँ पर अपलोड किए हैं। तो इन सभी को आप क्या करोगे, जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। एक मंथ में आपकी बहुत अच्छे से रिवीजन हो जाएगी। आपको करना क्या है कि GK STUDY आपको डाउनलोड करना है, कोड वहां पर जाकर यूज करना है क्लर्क टू थाउजेंड ट्वेंटी टू, जिससे आपको फिफ्टी परसेंट प्लस जो है वो डिस्काउंट मिल जाएगा और आप इन सारे पीडीएफ को जो है वो एक्सेस कर पाओगे। इसी तरीके से आप JOA IT का भी ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। उसके हमने स्क्रीनशॉट ऐड नहीं किए हैं क्योंकि उसका Exam अभी थोड़ा लेट लेट है, ठीक है। तो JOA IT 2022 उसमें कूपन कोड करना है आपने यूज, फिफ्टी परसेंट आपको उसमें डिस्काउंट जो है फिफ्टी से ज्यादा ही मिलेगा वहां पर आप जो है, तो देर मत कीजिएगा, जाकर जल्दी से जो है वो ज्वाइन कीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, अगली जो वैकेंसीज है तो ये तो आपकी निकली हुई है, इसके बारे में आपने मैंने आपको पहले भी बताया था कि कृषि विश्वविद्यालय जो है उसमें शिक्षकों की और गैर शिक्षकों के जो है वो चालीस पद भरे जा रहे हैं। तो गैर शिक्षकों से रिलेटेड उसमें जो है वो आपका क्लर्क है, वेटनरी फार्मासिस्ट है, उसके बारे में जो है वो मैंने आपको बताया था और आप उसके लिए अप्लाई भी कर सकते हो। अभी पोर्टल जो है वो ओपन है तीस अगस्त तक। यहाँ पर वेबसाइट दी गई है W W dot hill agri C, ठीक है, agric dot A C dot in, इस वेबसाइट पर जाकर जो है वो आप अप्लाई कर सकते हो। उसके साथ साथ अगर आप प्रोफेसर, असिस्टेंट प्रोफेसर वगैरह के फील्ड में जाना चाहते हो तो उसमें भी जो है वो शिक्षकों की अलग से पोस्ट निकली है। दोनों नोटिफिकेशन को आप वहां से जो है वो डाउनलोड कर सकते हो और अच्छे से जो है वो भर सकते हो, ठीक है जी। फील्ड असिस्टेंट हो गया जो, ठीक है, टेक्निकल असिस्टेंट हो गया, सारे की पोस्टें वहां पर जो है वो निकली हुई है। तो इसके बारे में मैंने वीडियो भी बनाई है, आप चाहे तो प्रीवियस में जाकर जो है वो चेकआउट कर सकते हो। तो ये चीज तो जो है वो आप अभी के लिए अप्लाई कर सकते हो। आगे बढ़ते हैं, अगली जो वैकेंसीज सामने आने वाली है वो होगी आपकी वन निगम में, ठीक है जी। तो सबसे पहले तो देखिए यहां पर मैं आपको बता ही देता हूं कि यहां पर क्या लिखा हुआ है कि लंबे इंतजार के बाद अब वन निगम में बम्पर भर्तियां जो हैं वो होने वाली है। भर्ती को लेकर तैयार फाइल ने पहला पायदान जो है वो पार कर लिया है। सर्विस कमेटी की मंजूरी के बाद फाइल निदेशक मंडल बीडीओ को प्रस्तावित हुई है। सर्विस कमेटी ने निगम में हंड्रेड वन रक्षकों समेत स्टेनोग्राफर, कंपनी सचिव और वित्त कंट्रोलर पद को भरने की सिफारिश की है। यानी कि हंड्रेड तो जो है वो आपके Forest Guard की पोस्टें जो है वो आने वाली है, ठीक है। तो उसके लिए भी जो भी Forest Guard की तैयारी करना चाहते हैं उनके लिए अच्छा मौका है कि सौ पोस्टें आपको जो है वो Forest Guard की देखने को मिलेगी। उसके अलावा स्टेनोग्राफर की पोस्टें इसमें निकलेगी, ठीक है, टोटल तीन सौ के करीब ये पोस्टें निकलेगी। उसके बाद आपकी कंपनी सचिव की होगी, वित्त कंट्रोलर की होगी और, और भी बहुत सारी जगह पर जो है वो आपका यहां पर वैकेंसीज को जो है वो भरा जाएगा। हंड्रेड पोस्ट आपकी जो है वो Forest Guard की होगी। ऐसी जगहों पर उनको तैनात किया जाएगा जहां पर जो है वो ज्यादा पेड़ों के आजकल कटान हो रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज तो आपको पता ही होगी कि Forest Guard का काम क्या होता है, ठीक है। और उसके अलावा जो है वो तेईस पोस्टें आपकी जो है वो स्टेनोग्राफर की भरी जाएगी। तो ये भी आप स्टेनोग्राफर की आप तैयारी कर रहे हो तो तेईस पोस्टें आपको उसकी देखने को मिलेगी। और भी पोस्टें होंगी, वो क्या होंगी वो आपको बाद में पता लग जाएगा। तो ये चीज याद रखिएगा, सब इंस्पेक्टर हो गई आपकी, Forest Guard हो गई, उसके अलावा Allied की होगी, ये पोस्टें आपकी आने वाली है। आगे बढ़ते हैं, अगली जो पोस्ट आएगी वो आएंगे आपकी तकनीकी सहायक की। तकनीकी सहायक के बारह सौ पांच पद जो है वो आपके भरे जाएंगे, ठीक है। ये बोला गया है बारह सौ पांच पोस्टें आपकी भरी जाएगी। अब ये कब आएगी इसके बारे में अभी क्लियरिटी जो है वो नहीं की गई है, ठीक है।
बट फिर भी आपको बहुत जल्दी जो है वो वैकेंसीज देखने को मिलेगी, ठीक है। तो यहां पर क्या लिखा गया है वो भी मैं आपको बता देता हूं कि हिमाचल प्रदेश सरकार ने जिला परिषद कैडर के तकनीकी सहायकों के 124 पद सृजित किए हैं। इन्हें मिलाकर प्रदेश में 1205 तकनीकी सहायकों के पद जो है वो भरे जाएंगे। जिलावार पद जो है वो आवंटित कर दिए गए हैं। यहां पर मैं आपको यह भी बता दूंगा कि कितने कितने पोस्टें जो है वो आपकी पंचायत सहायकों की किस किस डिस्ट्रिक्ट में आएंगी। तो पंचायती राज विभाग की अतिरिक्त मुख्य सचिव ने इस संबंध में जो है वो अधिसूचना जारी कर दी है, ठीक है। और प्रदेश में जो है वो तीन हजार छह सौ पंद्रह पंचायतों में बारह सौ पांच तकनीकी सहायक भर्ती होंगे। बिलासपुर की अगर बात करें तो बिलासपुर में जो है जो 59 तकनीकी सहायकों की जो है वो आपकी तैनाती होगी। चंबा में 309 पंचायतों में 103 होंगे। उसके अलावा हमीरपुर में 82 होंगे। कांगड़ा में जो है वो 271 पोस्टें होंगी। किन्नौर में 24 होंगी। उसके बाद कुल्लू में 76 होंगी। लाहौल स्पीति में 15 होंगी। मंडी में जो है वो 187 होगी। शिमला में आपके 137 होगी और सिरमौर में 87 पोस्टें आपकी होंगी, ये जो आपके तकनीकी सहायक होंगे। सोलन में आपकी 81 पोस्टें होंगी और ऊना में जो है वो 81 पोस्टें होंगी। तो इतनी पोस्टें जो है वो आपकी आने वाली है। आप पोस्ट अब ये जो है वो डिस्ट्रिक्ट वाइज रहेगा या फिर किस तरीके से रहेगा ये आने वाले समय में आपको जो है वो पता लगेगा। बट फिलहाल के लिए मैंने आपको बता दिया कि 1200 पोस्टें जो है वो आपकी 1200 प्लस पोस्टें तकनीकी सहायक की भरी जाएगी। तो इस चीज को दिमाग में रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। अगली जो है वो आपको पता ही होगा कि पंचायत सचिवों की भर्ती जो है वो होने वाली है। 389 पोस्टें जो है वो उसकी भरी जाएगी। आपको पता है कि पहले जो है दो सौ प्लस पोस्टें जो है वो पंचायत सचिव की भरी गई थी, जिसका टेंडर जो है वो एचपीयू को दिया गया था। फिर एचपीयू ने Exam कंडक्ट करवाया, उसके बाद टाइपिंग के टेस्ट के लिए मना कर दिया और फिर मतलब ये बहुत दिक्कतों के बाद, बहुत एक लंबे चौड़े समय के बाद जो है वो इस चीज को आगे प्रोसीड किया गया था। बट इस बार क्या होगा कि HPSSC आपका जो है वो कंडक्ट करवाएगा Exam और पूरे पूरे चांसेस हैं कि जब एसआई की आपकी वैकेंसीज आएंगी, ठीक है, उसी के साथ हो सकता है कि आपकी पंचायत सचिव की वैकेंसीज आपको जो है वो देखने को मिले, क्योंकि नोटिफिकेशन आउट होगा। जैसा कि मैंने आपको बताया कि अकेले जो है वो नोटिफिकेशन नहीं निकाला जाएगा, ठीक है। तो आपका क्या होगा कि हो सकता है कि इसमें आपकी वैकेंसीज आपको देखने को मिलेंगे, तो बहुत ज्यादा बेनिफिशियल आपके लिए रहेगा। तो आप इसकी भी तैयारी एडवांस में कर सकते हो और इस बार ये झंझट भी नहीं रहेगा कि बहुत ज्यादा जो है वो आपका रिजल्ट लेट आएगा। सिंपल से होगा कि आपका रिजल्ट आएगा थ्री एटी नाइन पोस्टों पर, जैसे ही रिजल्ट आता है HPSSC के द्वारा, पता है आपको विद इन टू, टू और थ्री मंथ, अब तो बहुत ज्यादा स्पीड जो है इन्होंने लगा रखी है। उसके बाद जो है वो आपका टाइपिंग टेस्ट जो है वो होगा, तो इसके लिए भी आप जो है वो तैयारी कर सकते हैं। अब आता है मेन Patwari, ठीक है जी। तो Patwari बनने के लिए जो है वो आपको तैयार रहना है, ठीक है। बहुत जल्दी जो है वो यहां पर आप देख सकते हैं कि जल्द जो है वो आपकी भर्ती प्रक्रिया को जो है वो शुरू किया जाएगा और इसकी जानकारी राजस्व विभाग द्वारा मांगी गई है कि फील्ड में जो है वो कितने पद जो है वो खाली हुए हैं, ठीक है। तो एक बार मैं आपको पढ़ के सुना देता हूं कि हिमाचल में फिर से पटवारियों की जो है वो भर्ती होगी। राजस्व विभाग ने फील्डों से रिपोर्ट मांगी है कि प्रदेश में 2026 तक कितने Patwari जो है वो सेवानिवृत्त होने वाले हैं। फील्ड की रिपोर्ट आने के बाद पता चलेगा प्रदेश में पटवारियों के कितने पद खाली होने वाले हैं और उसके बाद निर्णय लिया जाएगा राजस्व विभाग के द्वारा। अब ये मत समझिएगा कि 2026 में जो है वो आपकी वैकेंसी आएगी, ये 2026 तक का डेटा मांगा गया है, उसके बाद डिसाइड किया जाएगा कि भाई कितने पोस्टों पर जो है वो भर्ती होनी है और बहुत जल्दी आपका फिर नोटिफिकेशन जो है वो निकाला जाएगा। ठीक है जी, आपको पता ही है कि 2019 में जो है वो ग्यारह सौ चौरानवे पदों के लिए Patwari की भर्ती हुई थी। ठीक है, और फिर भी बहुत सारी जगह ऐसी है जहां पर Patwari के पद जो है वो खाली चल रहे हैं, एक एक कैंडिडेट को दो दो जगह पर जो है वो काम करना पड़ रहा है। तो इस तरीके से जो है वो आपको क्या होगा कि बहुत ज्यादा बेनिफिट मिलेगा जब भी आपकी, तो बहुत जल्दी ये डेटा कलेक्ट होने वाला है। ठीक है, आपको बताइए इलेक्शन है तो एक तरीके से आप उस पॉइंट ऑफ व्यू से भी देख सकते हैं कि भाई बहुत जल्दी जितनी भी वैकेंसीज हो सके उसको क्रिएट करके जो है वो भरा जाए। तो ये भी आपको एक आइडिया दे दिया है कि Patwari की वैकेंसीज आने वाली है, तो इसकी आप जो है वो तैयारी कर सकते हैं। और बहुत सारे आपको पता ही है बेरोजगार है। एक आंकड़ा मैं आपको बताता हूं कि जो हिमाचल में बेरोजगारों की श्रम और रोजगार विभाग के आंकड़ों के अनुसार 70 लाख की आबादी वाले प्रदेश में आठ लाख छियासठ हजार बानवे जो हैं वो बेरोजगार हैं। ठीक है, जिसमें से 4 लाख के करीब पुरुष हैं और 3 लाख के करीब जो है वो आपकी महिलाएं हैं। तो उसमें से आपकी कुछ पोस्टें निकलेगी, उसके लिए आप अप्लाई करोगे और फिर जो है वो आप आगे इसके लिए प्रोसीड कर पाओगे। तो ये कुछ वैकेंसीज थी। बाकी अगर आपने क्लर्क सेक्रेटरीट का भरा है तो आगे की मत सोचिए, ठीक है, इसकी तैयारी जो है वो जमकर कीजिए, या फिर जेए का भरा है, ठीक है, दोनों के कोर्सेज हमने आपको बता दिए हैं, आप GK STUDY ऐप पर जाकर जो है वो ज्वाइन कर सकते हो। Thanks for watching, बहुत जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ।